भोपाल, मध्य प्रदेश में Kaushal Vikas Yojana को मंजूरी। कार्यक्रम ड्रोन और कृषि उपकरणों के उपयोग पर खेत के बच्चों को शिक्षित करेगा। कृषि को स्वचालित करने के लिए भोपाल, मध्य प्रदेश में राज्य परिषद ने मंगलवार को Kaushal Vikas Yojana को स्वीकार कर लिया, जो किसानों के बच्चों को खेती के लिए ड्रोन का उपयोग करने के तरीके पर 10 दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रदान करती है। इसके अलावा तीन साल की अवधि में प्रमुख कृषि उपकरणों को संभालने के लिए 6000 युवाओं को प्रशिक्षण प्राप्त होगा। इसका एक परिणाम स्वतंत्र कार्य होगा। परियोजना का बजट बाईस दशमलव सात तीन करोड़ रुपए है। चचाई के अमरकंटक थर्मल पावर स्टेशन में सबसे अधिक तापमान वाली बिजली इकाई बनाने की योजना को भी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। इस संयंत्र को स्थापित करने की लागत चार हजार छह सौ पैंसठ दशमलव आठ सात करोड़ रुपए है। इसकी क्षमता एक उक्स छह सौ साठ मेगावाट होगी। इस इकाई की स्थापना करते समय भविष्य की राज्य विद्युत आवश्यकताओं को ध्यान में रखा जाएगा। 2027 से 2028 में शुरू होकर इकाई का व्यावसायिक उत्पादन किया जाएगा। सरकार ने पन्ना में एक नए कृषि महाविद्यालय की योजना को मंजूरी दी। जबलपुर स्थित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय इसकी निगरानी करेगा। तीन अतिरिक्त तहसीलों का निर्माण करने का भी निर्णय लिया गया। खंडवा जिले में चेगाम माकन, सिंगरौली जिले में बरगवाहा और आगरमालवा जिले में सोयतकलां। ओलावृष्टि और असामान्य मौसम की बारिश के बाद किसानों की फसल नष्ट हो गई। सरकार ने अगले साल किसानों को शून्य प्रतिशत ब्याज ऋण देने और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई बंद करने का फैसला किया। वसूली गई राशि पर सरकार ब्याज देगी। तहसील का फैसला टाल दिया गया। कैबिनेट की बैठक में भोपाल में दो अतिरिक्त तहसील स्थापित करने की योजना स्थगित कर दी गई। शहर में कोलार और बैरागढ़ तहसीलों की स्थापना प्रस्तावित थी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस संबंध में एक विस्तृत प्रस्ताव का अनुरोध किया था, इसलिए उनके अनुरोध पर इस विचार को स्थगित कर दिया गया था। सीएम के मुताबिक अप्रैल में ट्रांसफर की सीमा हटा दी जाएगी।